अगर आप रगुलर वाले एक करी से हटके डिफरेंट स्टाइल और डिफरेंट टेस्ट में एक करी खाना चाहते हैं तो आप इस चटपटे अचारी एक मसाला को जरूर बनाईएगा बहुत ही ईजी और सिंपल रेसिपी है और साथ ही साथ इसका स्वाध बहुत ही बढ़िया होता है बहुत चटपटा बनता है वेलकम टू माई यूटीब चैनल मुहिनिस मिलहब मैं हूं मुहिनिस आगर तो बिना किसी देर के चलिए शुरू करते हैं आज के इस चटपटे अचारी एक मसाला की रेसिपी को अचारी एक मसाला बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया ह चे उबले हुए अंडे अब बारी बारी करके हमें अंडे को नाइफ की मदद से प्रिक कर लेना है और अंडे को मैं यहाँ पर नाइफ की मदद से प्रिक कर रही हूं आप चाहें तो अंडे को फोक की मदद से या फिर टुथपिक से भी प्रिक कर सकते हैं और अंडे को मैं डालके shallow fry करें तो अंडा splatter ना करें अब हम इन उबले हुए अंडों को मसालों से marinate कर लेंगे ताकि जब हम अंडे को करी में डालके पकाएं तो अंडा खाते वक्त फीका ना लगे तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूं जरा सा नमक या फिर नमक आप अपनी टीस्ट के क डाल सकते हैं दो पिंच हल्दी पाउडर और दो पिंच कश्मिरी लाल मिर्च पाउडर अब बोल को हमें इस तरह से हाथ में लेके इसे एक से दो मिनट तक बिल्कुल अच्छे से मिलाना है ताकि अंडे के उपर मसालों की अच्छी सी कोटिंग आ जाए तो अब आप देख सकते हैं अंडों के उपर मसालों की अच्छी सी कोटिंग आ गई है अब इस बोल को हमें साइड में रख देना है अब एक दूसरे प्लेट में हमें अचार का मसाला निकाल लेना है तो यहां पर मैं सबसे पहले ले रही हूं देड़ चोटा चमच धनिया आधा चोटा चमच आजवाइन एक चथा चुटा चमच मंग्रेल यानि की कलाउंजी आठ से दस मेथी के दाने आधा चुटा चमच पीला वाला सर्सो मैं यहाँ पर पीले वाले सर्सो का इस्तमाल कर रही हूं आप चाहें तो इसके जिगह पे आधा चुटा चमच काला वाला सर्सो भी इस्तम हो गया है अब इस अचार के मसाले को भी हमें कुछ देर की लिए साइड में रख देना है सबसे पहले हमें अंडे को शलो फ्राइब करना है तो उसके लिए फ्लेम ओन करके कड़ाई में मैं डाल रही हूं दो बड़े चम्मच सर्सो का तेल अचार कोई सा भी हो उसे अचारी इग मसाला को बनाते वक्त मैं सरसो के तेल का इस्तमाल कर रही हूं, क्योंकि इससे अचारी एग मसाला का स्वाद बहुत ही बढ़ियां होता है। अगर आप सरसो की तेल का इस्तमाल नहीं करना चाहते हैं तो कोई बात नहीं आप इसके जगह पर regular cooking oil का भी इस्तमाल कर सकते हैं। अब हमें high flame पे तेल को बिल्कुल अच्छे से गरम कर लेना है। high flame पे सरसो का तेल जब तेज गरम हो जाएगा तब हमें flame को medium high करना है। अब हम इसमें डाल देंगे अंडा, अंडे को अब हमें medium high flame पे 2-3 मिड़ तक fry कर लेना है ताकि अंडा fry होकि light golden color का हो जाए। जैसे ही अंडा चारो तरफ से light golden color का fry हो जाएगा तब हम flame को बिल्कुल low कर देंगे और अंडे को हमें प्लेट में निकाल लेंगे। तो अब इस तेल में हमें डाल देना है अचार का मसाला, मसाले को हमें low flame पे 1-2 मिनट तक fry कर लेना है ताकि मसाला तेल में crackle हो जाए और मसाले का कच्छापन भी दूर हो जाए। दो मिनट के बाद जब मसाला तेल में crackle हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे half inch अद्रक, 8-10 lesson की कलियां, एक medium size का roughly chop किया हुआ प्याज, एक medium size का roughly chop किया हुआ टमाटर और साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे बिल्कुल जरा सा नमक ताकि प्याज टमाटर जल्दी से औ दो मिनट तक फ्राई करना है ताकि प्याज टमाटर हलका सा सौफ्ट हो जाए तो जब प्याज टमाटर फ्राई होके इस तरह से हलका सौफ्ट हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे एक चौथ हाई कप पानी और पानी डालके हमें इसे ढखके medium low flame पे दो मिनट तक और फ तो अब आप देख सकते हैं प्याज टमाटर और जो भी खड़ा मसाला हमने इसमें डाला था सब कुछ बिल्कुल अच्छे से सौफ्ट हो गया है और थोड़ा बहुत इसमें पानी मौजूद है तो हमें इसे पूरी तरह से नहीं सुखाना है हमें अब इस स्टेज पे flame को off करना है और अब हम इसको कुछ देर ऐसे ही छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए फ्राइ किया हुआ प्याज टमाटर जब बिल्कुल अच्छे से ठंडा होके नॉर्मल रूम टेंपरेचर पर आ जाएगा तब हम इस फ्राइ की हुए प्याज टमाटर को बड़े वारे ब्ल पानी और डाल सकते हैं अब हमें अचारी एग मसाला का फाइनल ग्रेवी बनाके तयार करना है तो फ्लेम को ओन करके कड़ाई में मैं डाल रही हूं 3-4 बड़े चमच सरसो का तेल तो जैसा मैंने आपको पहले ही बताया अगर आप सरसो के तेल का इस्तमाल नहीं करना चाहत हैं तो आप रग्लर खूकींग ओल imbalance का समॉल कर सकते हैं रग्लर कुकिंङ और से भी अचारी एग मसाला का टीस्ट बहुत बढ़िया आएगा अब हमें आए एक तेज पत्ता और तीन सुखे लाल मिर्ज तड़की को हमें लो फ्लेम पे एक मिर तक फ्राई कर लेना है तकी तड़का क्रैकल हो जाये जैसे ही तड़का क्रैकल हो जाएगा तब हमें फ्लेम को ओफ कर देना है और तेल को हमें normal room temperature पे बिलकुल अच्छे से ठंडा कर लेना जैसे ही तेल बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे एक चोटा चमच भरके काश्मेरे लाल मिर्च पाउडर आधा चोटा चमच हल्दी पाउडर और यहां पर हम मसालों को तेल में ठंडा करकी इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि इससे ग्रेवी का आमचुर पाउडर इससे अचारी एग मसाला का स्वाद बहुत बढ़िया होगा इससे ग्रेवी में खटास आएगी पिसा हुआ मसाला डाल देंगे हम इसमें और मसाले में हमें थोड़ा सा पानी डाल देना है ताकि जब हम मसाले को लो फ्लेम पे ढगके फ्राई करें तो म इसके लिए ब्लेंडिंग जार में ही थोड़ा सा पानी डाल के आपको इसमें डाल देना है और अब सबसे लास्ट में हम इसमें डाल देंगे नमक एकॉरिंग टू टेस्ट अब इन सारी चीजों को एक बार हम बिल्कुर अच्छे से मिला लेंगे फ्लेम को अब हमें ऑन कर आ जाए और मसाले की सर्फिस पे ओईल उस आउट हो जाए मसाला अब बिल्कुल अच्छे से पक चुका है और आप देख सकते हैं मसाले का कलर बहुत बढ़ियां आया है तो अब मैं इसमें डाल रही हूं अंडा और यहां पर अंडे की कॉंटिटी को आप अपने हिसाब से बढ़ा भी सकते हैं आधा चुटा चमच कसूरी में ठीका पाउडर डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे अब ही आप देख सकते हैं मसाला थिक है तो अब मैं इसमें पानी एड़ करूंगी ग्रेवी के लिए तो मैं इसमें हाफ कप पानी आप से एड़ कर सकते हैं जितनी आपको ग्रेवी चाहिए आप उसी हिसाब से पानी के इस्तमाल कीजीगा अब इन सारी चीजों को हमें हलके हाथों से मिलाना है और फ्लेम को अब इस स्टेज पे हम बढ़ाएंगे फ्लेम को अब हमें लोग से मिरियम लो करना है और ढख के हमें इसे 3-4 मिनट तक और पका लेना है तो करीब 4 मिनट के बाद आप देख सकते हैं ग्रेवी में एक उबाला चुका है तो अब हम फ्लेम को ओफ करेंगे अब आप इस गर्मा गरम अचारी एग मसाला को सर्फ करें गर्मा गरम पूरी के साथ, पराठे के साथ, रोटी, च चीरा राइस के साथ, सभी चीजों के साथ इस अचारी एग मसाला का स्वाथ बहुत ही बढ़ियां लगता है, बहुत ही ईजी और सिंपल रेसिपी है, आप घर पर बना के ट्राय जरूर किजेगा, उसके बाद आप मुझे कमेंट सक्षन में जरूर बताइएगा कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया है, तो प्लीज मेरी आप से रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो की नीचे दिये गए लाइक बटन को जरूर क्लिक कीजेगा, चैनल पर नहीं आये हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कीजेगा, तिल देन, थैंक्स वर वाचिंग, टेक एर, ब बी हैपी, मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ,